ये Ukraine रशिया क्राइसिस एक बहुत ही डेंजरस ग्राउंड ले रही है। डेंजरस ग्राउंड क्यों ले रही है? क्योंकि ये क्राइसिस रुकने का नाम नहीं ले रही और अब रशिया के इंटेंशन साफ साफ यहाँ पे नजर आ रहे हैं। मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ पे रशिया Ukraine के एक बहुत बड़े हिस्से को पूरी तरीके से कब्जाने की कोशिश कर रहा है। अगर आप देखें तो ये जो चेरनोबिल की साइट थी बेलारूस बॉर्डर के पास, सबसे पहले इसको कब्जाया रशिया ने। फिर एक ज़ेफरो करके जो सबसे बड़ा न्यूक्लियर प्लांट है यूरोप का, Ukraine का सबसे बड़ा न्यूक्लियर प्लांट है, आप कह सकते हो कि Ukraine की ऑलमोस्ट 20 से 25 परसेंट इलेक्ट्रिसिटी रिक्वायरमेंट इस प्लांट से पूरी होती है, इसको रशिया ने कब्जाया। क्योंकि यहाँ पे जो क्रीमियन पेनिनसुला है, इस क्रीमियन पेनिनसुला को 2014 में रशिया कब्जा चुका है और इसकी बिजली प्रोवाइड करने के लिए ये ज़ेफरो न्यूक्लियर प्लांट की सबसे ज्यादा जरूरत है। और जो लेटेस्ट प्लान है उसके हिसाब से जो मारियोपोल नाम का शहर है और ये जो ओडेसा नाम के कोस्टल टाउन्स है, इनको रशिया कब्जाना चाहता है। रशिया की अप्रोच यहाँ पे बिल्कुल क्लियर नजर आ रही है। अगर इन कोस्टल टाउन्स को रशिया कब्जा लेता है तो Ukraine की सरकार के पास ब्लैक सी का एक्सेस नहीं रहेगा, और जब Ukraine की सरकार के पास ब्लैक सी का एक्सेस नहीं है, ब्लैक सी से रिलेटेड जो भी टच करने वाली Ukraine की टेरिटरी है, इसको अगर रशिया कब्जा लेता है तो कल की डेट में Ukraine एक लैंड लॉक्ड कंट्री बन सकता है। इफेक्टिवली Ukraine की सरकार के पास समुंदर का एक्सेस नहीं होगा, और समुंदर का एक्सेस हर चीज के लिए जरूरी होता है, हथियारों की डिलीवरी के लिए, ट्रेड के लिए, कॉमर्स के लिए। समुंदर किसी भी देश के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। लैंड लॉक कंट्रीज हमेशा डिसएडवांटेज पे रहती हैं, और बेसिकली इफेक्टिवली यहाँ पे Ukraine को लैंड लॉक बनाने की कोशिश कर रहा है रशिया। कीव पे ऑल आउट असॉल्ट नहीं हुआ है, बट कीव के आसपास के जो इलाके हैं वहां बहुत तेजी से अटैक हो रहा है। और ये खरकीव नाम के शहर को तो आपने सुना ही होगा। ये खरकीव नाम के शहर में बहुत सारे इंडियन स्टूडेंट्स फंसे हुए हैं, रशियन बाउंड्री के पास है, तो यहाँ पे भी जो फाइटिंग है वो बहुत इंटेंस है। इस बीच में Ukraine के जो प्रेसिडेंट है वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की, ये बहुत मजबूरी में बिल्कुल घिघिया के डेस्परेटली ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज और यूएस से ये गुहार लगा रहे हैं कि आप Ukraine की मदद करिए, और इस Ukraine की मदद में लीथल एड, लीथल एड मतलब एयर सपोर्ट प्रोवाइड करना Ukraine की फोर्सेस को, अपनी फोर्सेस को Ukraine में लड़ने के लिए भेजना, रशियन ऑयल को खरीदने से मना कर देना, वीजा और मास्टर कार्ड की फैसिलिटी रशिया में ना चले इस बात को इंश्योर करना, और एक नो फ्लाई जोन को मेंटेन करना Ukraine के ऊपर। Ukraine के ऊपर नो फ्लाई जोन का मतलब क्या होगा कि Ukraine के ऊपर कोई भी जहाज नहीं उड़ेगा। और इस समय पे कॉमर्शियल फ्लाइट्स तो वैसे ही Ukraine के ऊपर नहीं उड़ रही हैं, Ukraine के ऊपर केवल रशियन वॉर प्लेन्स उड़ रहे हैं। अब रशियन वॉर प्लेन्स उड़ रहे हैं और अगर यूएस और नाटो बोल दे रशिया को कि तुम अपने वॉर प्लेन मत उड़ाओ, मतलब नाटो यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट में इन्वॉल्व हो रहा है, यूएस यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट में इन्वॉल्व हो रहा है, फिर तो सीधे सीधे यूएस, यूरोप और रशिया की लड़ाई होनी शुरू हो जाएगी, जो कि सीधे सीधे वर्ल्ड वॉर थ्री की तरफ जा सकती है। देखिए अब हालात बहुत ज्यादा यहाँ पे खराब हो गए हैं।
नो डाउट यूक्रेनियन फोर्सेस पलट के रशिया को तगड़ा जवाब दे रही हैं, हजारों की तादाद में रशियन सैनिक हारे हैं, इनके जो मिलिट्री इक्विपमेंट्स हैं वो बर्बाद हुए हैं, लेकिन रशिया यहाँ पे रुक नहीं रहा है। पता नहीं व्लादिमीर पुतिन के दिमाग में क्या चल रहा है। इनफैक्ट रशिया के अंदर व्लादिमीर पुतिन के अगेंस्ट बहुत से एजिटेशंस हो रहे हैं। कुछ कुछ ऐसा लग रहा है कि व्लादिमीर पुतिन की उम्र सत्तर साल हो गई तो शायद उनको पता है कि वो ज्यादा जिंदा नहीं रहेंगे, तो वो नहीं जिंदा रह रहे हैं तो दुनिया भर की ह्यूमैनिटी से भी उनको कोई मतलब नहीं रह गया। कुछ इस टाइप की अप्रोच रह रही है, मतलब बिल्कुल ही एकदम सेंसलेस तरीके से अटैक कर दिया, पूरा Ukraine को हथियाने पे उतारू हो गए हैं। और यहाँ पे Ukraine की गलती नहीं है, कहीं ना कहीं ऐसा दिख रहा है कि Ukraine को नाटो ने बिट्रे किया। सिंस 2008 बहुत इंटेंस कॉल थे कि भाई Ukraine को नाटो में जोड़ लिया जाएगा, और कहीं ना कहीं Ukraine के अंदर जो एस्टेब्लिशमेंट है उसको प्रो वेस्टर्न किया है यूरोपियन और यूएस ने, उनको कन्विंस करके कि भाई आपकी मुसीबत के समय पर हम मदद करेंगे। और जब सच में आज Ukraine को मदद की जरूरत है तो नाटो और यूएस साइड खड़े हो गए। इंडिया यहाँ पे Ukraine की मदद करे इसका कोई मतलब नहीं है। देखिए इंडिया का इस पूरे के पूरे पचड़े से कोई लेना देना नहीं है, हम इस पचड़े से कई हजार किलोमीटर दूर है, लेकिन यूरोप और यूएस के डायरेक्ट स्टेक्स हैं यहाँ पे। अभी आपको सुनने में आया होगा कि मारियोपोल और वोल्नोवाखा नाम के शहर में सीज फायर डिक्लेयर कर दिया गया था ताकि जो फंसे हुए इंडियंस और बाकी नेशनैलिटीज के लोग हैं उनके लिए एक ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर बनाया जा सके ताकि वो इस पूरी जंग से बाहर निकल जाएं, लेकिन वो यहाँ पे बाहर नहीं निकल पाए हैं। Ukraine के प्रेसिडेंट की जो रिक्वेस्ट है वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की की, भाई Ukraine के ऊपर आप एक नो फ्लाई जोन बनाओ, इस नो फ्लाई जोन को बनाने से सीधे सीधे नाटो ने मना कर दिया है। नाटो के सेक्रेटरी जनरल जेंस स्टोल्टेनबर्ग का यहाँ पे क्या बोलना है, we are not part of this conflict, मतलब हम आपको बाहर से मदद दे सकते हैं बट हम आपके इस कॉन्फ्लिक्ट के पार्ट नहीं है, अपना लड़ो रशिया से, अपना खुद निपटो। मतलब नाटो ने, क्योंकि देखिए नाटो भी यहाँ पे एक लिमिट से ज्यादा इन्वॉल्व नहीं हो सकता। अगर नाटो यहाँ पे ओपनली Ukraine की मदद में आ जाएगा तो रशियन प्रेसिडेंट तो बिल्कुल ही भड़बड़ा जाएंगे। रशिया को लगेगा कि यूएस यूरोप ने उसके ऊपर वॉर छोड़ दिया है, और जब रशिया को यह पता चल जाएगा कि उनकी आर्म्ड फोर्सेस से वो नहीं जीत पाएंगे तो रशिया फिर एक ही ऑप्शन अपनाएगा और वो है न्यूक्लियर वेपन्स। और इन्हीं न्यूक्लियर वेपन्स के चलते यूएस और नाटो यहाँ पे इंटरवीन नहीं कर रहे हैं। तो लिटरली यहाँ पे अकेला पड़ गया है Ukraine और रशिया के इंटेंशंस एकदम क्लियर है। रशिया के ऊपर बहुत से सैंक्शंस लग चुके हैं, जितना उनके ऊपर प्रेशर डाल सकती थी वेस्टर्न कंट्रीज वो डाल चुकी हैं। तो रशिया को पता है कि अब जंग रोक देंगे तो सैंक्शंस जल्दी हटेंगे नहीं, तो रशिया अब कोशिश करेगा कि जितना ज्यादा से ज्यादा Ukraine का इलाका आप कब्जा लो, कब्जा लो। लेकिन अब ये एक बहुत ही आप कह सकते हो कि कैटेस्ट्रॉफिक माइंडसेट और रिएक्शन है रशिया की तरफ से। ग्लोबल वर्ल्ड स्टेबिलिटी के लिए ये बिल्कुल भी प्रो चीज नहीं है, बहुत ही अगेंस्ट जा रहा है। कल की डेट में कहीं से भी कुछ भी छोटी सी गड़बड़ हो जाती है तो एक न्यूक्लियर वॉर छिड़ने के भी आसार हैं। यहाँ पे Third World War की शुरुआत भी हो सकती है। तो बस अब यही उम्मीद की जा सकती है कि ऐसा कुछ भी ना हो। नाटो कंट्रीज को यहाँ पे एक एश्योरेंस देना चाहिए रशिया को कि भैया Ukraine नाटो का पार्ट नहीं बनेगा, आप Ukraine से बाहर निकल जाइए, सीज फायर अनाउंस करिए।
लेकिन ऐसा कुछ भी होता नजर नहीं आ रहा है। रशिया को भी बात पता चल गई है कि यूएस और नाटो जितना मैक्सिमम कर सकते थे वो उतना मैक्सिमम कर चुके हैं। डायरेक्ट ये अटैक करेंगे नहीं, क्योंकि फिर वो न्यूक्लियर वॉर का डर आ जाएगा, और जितने सैंक्शंस ये लगा सकते हैं उतने वो ऑलरेडी लगा चुके हैं। फर्दर कुछ और सैंक्शंस की बात हो रही है। No fly declare, no fly zone Ukraine के ऊपर डिक्लेयर करने से साफ साफ नाटो ने मना कर दिया। इसका मतलब यह है कि Russian weapons, Russian bomber aircrafts आगे आने वाले समय में भी Ukraine के ऊपर आग बरसाते रहेंगे, लोग मरते रहेंगे। भगवान ही मालिक के आगे क्या होने वाला है। एक छोटी सी न्यूज थी, जो भी अपडेट्स होंगे मैं आगे भी आपके साथ डिस्कस करता रहूंगा। Thank you for watching friends.